Hello students, my name is Bhuvnesh Parsaria. I'm a physics faculty at Navodayan Academy Indore. हमारी जो NEET की Test Series चल रही है उसका PAPER-7 का आज हम लोग जो Physics सेक्शन है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। आई होप कि आप लोगों ने बहुत अच्छा पेपर किया होगा। अब आपको जो क्वेश्चन समझ में नहीं आए, जो भी आपके डाउट है Physics के, वो आप इस वाले पर्टिकुलर वीडियो से क्लियर कर सकते हैं। चलिए तो चालू करते हैं। First question, which of the following is true? Diamagnetism is temperature dependent, paramagnetism is temperature. See, ये जो क्वेश्चन है ये जब हम लोग uh, इसके मैग्नेटिज्म वाला पार्ट कवर कर रहे थे तब वहां पर आपको कराया भी गया था, और इसका जो सही आंसर है वो होना चाहिए paramagnetism is dependent on temperature. Diamagnetism para उस पर टेम्परेचर पर डिपेंडेंट नहीं होता है, पैरामैग्नेटिज्म होता है और फेरोमैग्नेटिज्म होता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा यहाँ पर पैरामैग्नेटिज्म और फेरोमैग्नेटिज्म की तो बात ही नहीं है। तो जो इसका आंसर है वो हो जाएगा B. Okay, so let's move on to the next one. A magnetic, a magnet of magnetic moment uh, 4 joule per Tesla is aligned in the direction of magnetic field. The net work done to slowly rotate. Work done का फॉर्मूला हम जानते हैं, वर्क डन होता है M B one minus cos theta, right? यहाँ पर आपको ये सारी वैल्यूज दे रखी हैं, M की वैल्यू दे रखी है, B की वैल्यू दे रखी है, 1 माइनस किस एंगल पर ले आ रहे हैं, 180 डिग्री पर ले आ रहे हैं, तो यहाँ पर आप 180 डाल देंगे। जब ये आप वैल्यू सॉल्व करते हैं देन यू विल सी कि इसका जो आंसर है वो सी आ जाएगा। Okay, so let's move on to the next one. In question number 3, the magnetic moment of steel wire is capital M. See, आपको एक स्टील वायर है जिसकी लेंथ L दे रखी है, इसका मैग्नेटिक मोमेंट आपको दिया गया है कैपिटल M। अब क्या करा आपने, इस स्टील वायर को ऐसा एक सर्कुलर आर्क में कन्वर्ट कर दिया, राइट, जो कि 60 डिग्री पर है। तो अगर मैं यहां पर इसकी निकालना चाहूं, देखिए ये लेंथ है, ठीक है ना, तो ये जो लेंथ है ये कितनी हो जाएगी, हम अगर फॉर्मूला लगाएं जो हमारा आर्क का फॉर्मूला होता है 60 over 360 theta over 360 into 2 pi r formula होता है हमारे पास, सही है। तो यहां से L इक्वल्स टू आ गया पाई आर बाय 3। तो अगर मैं यहां से r की वैल्यू निकालूं तो r की वैल्यू हो जाएगी 3L अपॉन पाई। ओके, तो अगर मुझे इसका मैग्नेटिक मोमेंट लिखना है, लेट से m डैश लिखना है, तो वो जाएगा m इंटू आर, m और r की वैल्यू है 3L अपॉन पाई, ठीक है ना। अब देखिए जरा यहाँ पर m इंटू एल को मैं कैपिटल M लिख सकता हूँ, राइट। तो देखिए ये m इंटू एल जो है तो मैं लिख दूंगा 3m बाय पाई, तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा डी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Next one, there are two coaxial, uh, coils A and B as shown in the figure. ठीक है, कॉइल बी जो है वो फिक्स कर रखी है आपने और कॉइल ए को आप मूव कर रहे हैं, अ, लेफ्ट साइड में। देखिए ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को, आप इसमें कॉइल ए को लेफ्ट साइड में मूव कर रहे हैं। ऐसा देखा गया कि ये जो है ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, राइट। तो अब आपसे पूछा गया कि बताइए कि ए के अंदर जो करंट होगा वो किस डायरेक्शन में होगा और उसका नेचर कैसा होगा, कांस्टेंट होगा कि वेरिंग होगा। तो यहाँ पर ये जो है <clears throat> इसके अंदर बी के अंदर जो करंट फ्लो कर रहा है, ओके, वो बेसिकली कांस्टेंट है। तो यहाँ पर ए के अंदर जो करंट फ्लो कर रहा होगा that will also be constant. अब आपको ये डिसाइड करना है कि वो किस डायरेक्शन में फ्लो करेगा, क्लॉकवाइज करेगा कि एंटी क्लॉकवाइज करेगा। इसमें हम लेंज, अ, जो रूल है वो लगा सकते हैं। क्या, देखिए ये दूर जा रहा है, ठीक है ना, तो कोशिश ये रहेगी कि अब लेंज लॉ ये होता है कि जो भी आपका इफेक्ट होगा उसके कॉज को वो अपोज करेगा। तो इस केस में ये दूर जा रहा है तो ये कॉइल, अ, मतलब इसके अंदर इस तरीके से करंट फ्लो करना चाहिए सो दैट ये पास आ सके, राइट। अब आप देखिए हम लोगों ने सीखा है कि जो दो वायर, इसको बहुत तरीके से एक्सप्लेन किया जा सकता है इस कॉन्सेप्ट को। मैं आपको सिंपल तरीका बता रहा हूँ। अगर हम इस छोटे से पार्ट को देख लें, इतने से पार्ट को अगर देख लें, आपको मालूम है दो पैरेलल अगर वायर्स हैं, दो पैरेलल कंडक्टर्स हैं, उनके अंदर अगर करंट फ्लो कर रहा है, अगर पैरेलल करंट है मतलब सेम डायरेक्शन में करंट है तो वो अट्रैक्ट करते हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन में है तो फिर वो रिपेल करेंगे, राइट। अब देखिए इसमें जो करंट आ रहा है वो ऐसा आ रहा है इस तरीके से। अब अभी मैं अपन ने डिसाइड करा कि इसको अट्रैक्ट करना चाहिए। अट्रैक्ट करने के लिए इसके अंदर भी करंट इसी डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए। अगर इस डायरेक्शन फ्लो करेगा तो ये कौन सी डायरेक्शन कहलाएगी, that will be clockwise direction. तो इसका आंसर हो जाएगा there is a constant current in clockwise direction in A. Clear है? चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The next one is flux, magnetic flux, okay, is changed through a coil. Okay, okay. Now देखिए आपको ये आई और टी के बीच में ग्राफ दिया गया है और आपसे पूछा जा रहा है कि चेंज इन फ्लक्स क्या होगा। ओके, हम जानते हैं <clears throat> जो ई होता है that is d phi by D T. Okay, और ई को आप आई इंटू आर भी लिख सकते हैं equals to d phi over D T. अगर मैं डी फाई यहां से निकालना चाहूं तो d phi will be equals to I R into D T. अब अगर मैं इंटीग्रेट करूं, देखिए आर तो बाहर आ जाएगा, आई इंटू डी टी हो गया। इंटीग्रेशन का मतलब हम जानते हैं, इंटीग्रेशन का मतलब होता है एरिया अंडर द कर्व, मतलब बेसिकली हम अगर इसका एरिया निकाल लें तो that is nothing but I D T. और रेजिस्टेंस आपको दे रखा है, रेजिस्टेंस कितना दिया है, 5 ओम का दिया है, 5। अब इसका एरिया कैसे आएगा, हाफ बेस into height 6। तो अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो ये ऐसा हो गया, तो ये जो है इसका आंसर वो आ जाएगा 3, मतलब बी। क्लियर है? तो ये कॉन्सेप्ट इसको आपको इस तरीके से अप्लाई करना है। जब भी ग्राफ दिया हो आपको पता है ग्राफ जब भी आता है तो उसकी दो ही चीज हमारे काम की होती है, या तो वो स्लोप कुछ दे रहा होगा या उसका एरिया कुछ दे रहा होगा। तो यहाँ पर हमने देखा कि एरिया से हमको, अ, जो चीजें पूछी गई थी वो हमने निकाल ली, right. So let's move on to the next question.
नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखें, an inductor of reactance 3 and resistance 4 ohm. देखिए आपको मालूम है जो पावर का फॉर्मूला होता है हमारे पास बहुत तरीके से होता है, V R M S into I R M S into cos phi, ऐसे लिख सकते हैं। कॉस फाई पावर फैक्टर होता है जिसकी वैल्यू होती है आर अपॉन जेड। अब यहाँ पर रिएक्टेंस और रेजिस्टेंस है, मतलब इंडक्टर का है और रेजिस्टर है। ओके, तो अगर मैं जेड की वैल्यू निकालना चाहूँ, यहाँ पर जेड की वैल्यू हो जाएगी under root R square plus X L square, मतलब कि, अ, 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर, ये आ जाएगा 5। ओके, अब आई आर एम एस को मैं V R M S over Z लिख सकता हूँ, मतलब कि ये एक तरह से हो गया वी आर एम एस का square cos phi upon Z. V R M S की वैल्यू आपको दे रखी है 10, तो 10 का स्क्वायर कर देंगे। Cos phi R upon Z होता है तो 4 अपॉन 5 और नीचे एक 5 आ ही रहा है। तो जब आप इसको सॉल्व करते हैं तब आप देखेंगे इसका आंसर जो है वो, अ, 16 आ जाएगा, मतलब डी इसका आंसर हो जाएगा। Okay, so let's move on to next one. Next one says power factor R upon L का पावर फैक्टर का फॉर्मूला अभी हमने लिखा है आर अपॉन जेड। तो इस केस में आर अपॉन जेड को आप लिख सकते हैं under root R square plus what is that, okay X L का स्क्वायर, इस तरीके से लिख सकते हैं। अच्छा, इसको अगर मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करूं तो आर, अगर मैं आर स्क्वायर बाहर कर दूं तो ये हो जाएगा ऐसा 1 plus X L over R का स्क्वायर, इस तरीके से, सही है, ये कट जाएगा। तो ये एक तरह से लिखा हुआ है cos phi equals 1 upon under root में 1 प्लस एक्सएल अपॉन आर का स्क्वायर। इसकी वैल्यू उन्होंने दी है आपको, अ, 1 बाय रूट थ्री। अच्छा, इस 1 बाय रूट थ्री को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, 1 1 प्लस 2। अगर मैं इससे कंपेयर करूं इसको तो I can say X L upon R का square equals to 2, राइट, और you can say X L upon R equals to root two. ये बोला हूं मैं, ये है ओरिजिनल केस। अब ये कह रहे हैं कि नया पावर फैक्टर क्या होगा अगर, uh, if the frequency of AC is doubled, अगर आपने फ्रीक्वेंसी को डबल कर दिया तो फ्रीक्वेंसी बेसिकली किसमें आती है, इसमें आती है। तो जो नया पावर फैक्टर बनेगा वो ऐसा दिखेगा, मतलब जो फ्रीक्वेंसी अगर आपने डबल कर दी तो आपने बेसिकली ये कर दिया, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू रूट टू। क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू रूट टू है, राइट। तो अब हमारा जो पावर फैक्टर का फॉर्मूला है इसमें हम क्या रख देंगे वैल्यू, तो हमारा जो नया पावर फैक्टर आएगा cos phi, that will be वन ओवर अंडर रूट में वन प्लस, अब इसकी जो वैल्यू है ये आपको रखनी पड़ेगी, तो आप इसकी जो वैल्यू है टू रूट टू का स्क्वायर कर देंगे। तो अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो आप देखेंगे कि इसका जो आंसर है that will be, uh, one over one plus ये हो जाएगा फोर, फोर टू जा एट, मतलब वन ओवर रूट नाइन यानी कि वन ओवर थ्री, बी इसका आंसर हो जाएगा। ओके, तो इस तरीके से इसको हम सॉल्व करेंगे। So let's move on to the next question then. Okay, in an LCR circuit resonance पर जब होगा तब हम जानते हैं, ये एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन दे दिया है सीधा कि जो पावर डिसिपेटेड होती है रेजोनेंस वाली कंडीशन वो मैक्सिमम होती है, तो इसका जो आंसर है वो बी हो जाएगा। ये सीधा सीधा फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, थ्योरी से उठा के दिया है। Now the voltage across capacitor is this much, तो आपको करंट के लिए दे रखा है। हम जानते हैं कैपेसिटर में करंट लीड करता है पाई बाय टू से और वोल्टेज जो है तो लैग करता है, तो ये लैगिंग कंडीशन ही दे रखी है, तो करंट जो होगा वो लीड कर रहा होगा, तो इस केस में इसका जो आंसर है वो ए हो जाएगा। सीधा सीधा थ्योरी से क्वेश्चन उठा के दिया गया है, इसमें कुछ भी ज्यादा समझने वाली बात नहीं है। अगर आपको थ्योरी क्लियर है तो इसको आप इजीली फिगर आउट कर लेंगे। So next one, okay, now the next one is quality factor. Quality factor का अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप देख सकते हैं, फॉर्मूला ये होता है, इसमें आपको थोड़े से सारे सेटिंग लगाने पड़ेंगे। ये एल लिखा हुआ है, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक दिख रही है यहाँ पर। तो ये वैल्यूज आप जब डालेंगे आर की, एल की और सी की, सारे कॉम्बिनेशन जो आपको दे रखे हैं, देन यू विल सी कि इसका जो आंसर है जिस पे क्वालिटी फैक्टर मिनिमम मिल रहा है वो होगा सी। आपको ये मैनुअली यहाँ पे करके देखना पड़ेगा, फॉर्मूला ये लिखा हुआ है क्वालिटी फैक्टर का। So the next question is, in the next question a capacitor of capacity C is given to charge Q, उसके बाद में इंडक्टेंस से कनेक्ट कर दिया आपने, कह रहे हैं कि maximum current flowing in the circuit at any instant will be, जब मैक्सिमम करंट फ्लो करेगा तब उस केस में इंडक्टर की एनर्जी है that will be equals to capacitance की energy Q square by two C. तो यहाँ से अगर हम आई की वैल्यू निकालें तो देखिए टू से टू कट जाएगा और आई इक्वल्स टू हो जाएगा Q upon under root L C, ठीक है ना। आप इसको सॉल्व कीजिएगा, Q upon under root L C आ जाएगा, तो इसका जो आंसर है वो ए हो जाएगा। So let's move on to the next one. The next one is the variation of magnetic susceptibility for ferromagnetic. देखिए जब इस पेपर को चालू किया था तब मैंने आपको बताया था कि जो मैग्नेटिज्म है वो बेसिकली, अ, इसका फेरोमैग्नेटिक और पैरामैग्नेटिक का, ये दोनों टेम्परेचर पर डिपेंड करते हैं, डायमैग्नेटिक डिपेंड नहीं करता। अगर इसका स्पेसिफिक फॉर्मूला भी देखना चाहें तो वो होता है one over T minus T C, where T C is some Curie temperature. तो इस केस में जो डायग्राम बनता है, अगर ये अकेला होता, ऐसा होता तो इस केस में जो डायग्राम होता है वो ये वाला हो जाता, बट यहाँ पर ऐसा है तो उस केस में जो डायग्राम बनता है वो इस तरीके का बनता है। ये आपको याद भी रखना है कि <clears throat> सिर्फ इनवर्स रिलेशन का मतलब ये नहीं है कि हर बार आपको हाइपरबोला बना देना है, आपको यहाँ पर ये भी देखना है कि ये कहाँ से आ रहा है। Okay, so the next one, Lenz law is consequence of the law of conservation of energy. Again fact based theory में पढ़ाया जाता है, सो आई डोंट थिंक इसको कुछ डिस्कस करने वाली बात है, इसका आंसर बी हो जाएगा। And conducting loop is placed in a uniform magnetic field with its plane perpendicular to the field. देखिए ये कुछ ऐसा बोल रहे हैं, मान लेते हैं फील्ड, फील्ड जो है वो इस डायरेक्शन में है और आपने जो मैग्नेटिक लूप रखा है वो कुछ इस तरीके से रखा हुआ है। Okay, somewhat like this, right. तो कह रहे हैं कि ईएमएफ इंड्यूस करवाना है। अब आप अगर इसको इसकी एक्सिस पे घुमाते हैं तो एरिया में तो कोई चेंज आ ही नहीं रहा है, तो ऐसा तो होगा नहीं। लेकिन अगर आप इसको डायमेट्रिकली घुमाते हैं, मतलब कि ये ऐसे रखा हुआ है, देखिए ऐसे अगर डायमेट्रिकली घुमा रहे हैं तो आप इस तरीके से घुमा रहे हैं, तो जब आप इस तरीके से घुमाएँगे तो उसके एरिया में चेंज आएगा। तो इसका जो आंसर है वो जाएगा it is rotated about a diameter. Axis के अबाउट घुमाने का मतलब है कि आप ऐसे घुमा रहे हैं तो एरिया में तो कोई चेंज नहीं आ रहा, पर अगर आप ऐसे घुमाएँगे तो फिर इसके एरिया में भी आपको चेंज दिखेगा और आपको मालूम है चेंज इन एरिया ही होगा तभी जाकर फ्लक्स में चेंज आएगा और हेंस उसके अंदर एक जो इंड्यूस है ईएमएफ वो हो पाएगा। Next one, okay, an AC circuit power, power निकालना है। पावर का formula VRMS IRMS cos phi. VRMS यहां से निकल जाएगा ये 150 अपॉन रूट टू, आईआरएमएस यहां से 150 अपॉन रूट टू और cos phi, cos phi value रख दीजिएगा। जब आप सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे इसका आंसर जो है वो सी आ जाएगा। Okay, so let's move on to the next one. The voltage equation is this. Now अगर आप इसको ध्यान से देखें तो यहाँ पे देखिए साइन भी आ रहा है कॉस भी आ रहा है, तो आपको इसके लिए एक छोटी सी मैथमेटिक्स करनी पड़ेगी। <coughs> हमारे पास फॉर्मूला होता है sine two theta equals to two sine theta cos theta, और you can say that इस टू को अगर मैं नीचे ले जाऊं तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं half sine two theta is sine theta cos theta. Now यहाँ पर देखिए अगर मैं इसको थीटा मान लूं तो ये साइन थीटा कॉस थीटा लिखा हुआ है, मतलब मैं ऐसे लिख सकता हूं v इक्वल्स टू हंड्रेड तो था ही हाफ साइन टू थीटा, टू थीटा का मतलब हो गया टू हंड्रेड पाई टी। तो अगर मैं इसको देखूं तो ये हो गया फिफ्टी। अब आपको मालूम है कि ये जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है v equals to V naught sine omega t, वहां पे v naught क्या होता है, पीक वोल्टेज। पीक वोल्टेज कितना आ रहा है, फिफ्टी आ रहा है। तो जो इसका आंसर है वो हो जाएगा B. The peak voltage of the source is fifty volts, right? So let's move on to the next one.
The RMS current is 2 ampere if the wattless current is 3 ampere. See, wattless current होता है हमारा I R M S into sine phi. ये दे रखा है आपको रूट थ्री। I R M S की वैल्यू 2 है, तो sine phi equals to root three, तो साइन फाई की वैल्यू आ गई root three by two. I just hope कि अब आप यहाँ से कॉस फाई इजीली निकाल लेंगे, ठीक है। मैं इसको नहीं निकाल रहा हूं, आप जब यहाँ पर कॉस फाई निकालेंगे तो इसका जो आंसर आएगा that will be one by two, that is C option. Next one, a choke coil connected frequency दे रखी है, what will value power factor. Power factor के लिए बार बार पावर फैक्टर क्वेश्चंस आ रहे हैं। Power factor R upon Z, R दे रखा है, जेड निकालना है। जेड कैसे निकलेगा आपको पता है कि जेड निकालने के लिए सबसे पहले आपको यहां पर क्या लगा हुआ है, चोक कॉइल लगी हुई है, ओके, इंडक्टेंस लगा हुआ है, ध्यान से देखिए। तो पहले आपको एक्सएल निकालना पड़ेगा। एक्सएल क्या होता है, 2 पाई एफ इंटू एल, एफ की वैल्यू दे रखी है, राइट, एल भी दे रखा है, एक्सएल निकाल लेंगे उसको जेड आप इजीली निकाल सकते हैं under root R square plus XL का स्क्वायर करके। जब आप ये सारी वैल्यू कर देंगे पुट, तब आप देखेंगे कि जो इसका आंसर है that is coming out to be 1 over root two. Okay, so let's move on to the next one. Power delivered by AC source becomes maximum. अभी थोड़ी देर पहले ही करा था हमने, पावर डिसिपेशन मैक्सिमम कहाँ होता है, रेजोनेंस कंडीशन में होता है, और रेजोनेंस कंडीशन के लिए हम जानते हैं एक्सएल इक्वल्स टू एक्ससी होता है, इसका आंसर बी हो जाएगा। थ्योरी से सीधा सीधा क्वेश्चन है। <clears throat> नाउ ये भी थ्योरी से ही क्वेश्चन है, जब हीटिंग, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट पढ़ते हैं तो हम वहां पे क्लियरली लिखते हैं कि ये सिर्फ डीसी पे वर्क करता है। आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सी चीज जो है एसी पे वर्क नहीं कर सकती, तो इसका आंसर जो है वो हो जाएगा ई, मतलब कि जो हीटिंग, अ, रूम है इसको आप एसी पे काम नहीं करवा सकते हो। बाकी इलेक्ट्रोप्लेटिंग, चार्जिंग, अ, बैटरी का, कैपेसिटर का इलेक्ट्रोलिसिस, ये सारी चीजें आप एसी की मदद से कर सकते हैं, तो इसका आंसर जो है वो सी हो जाएगा। Next one, in the circuit shown the then the voltage across AC source. Voltage का फॉर्मूला सिंपल आप लगा देंगे। वोल्टेज आपको टोटल वोल्टेज निकालना है, तो टोटल वोल्टेज जो है वो अगर आप इसको ऐसे लिखते हैं तो ये हो जाएगा वी आर का स्क्वायर ब्रैकेट में वी एल माइनस वी सी का स्क्वायर। ओके, सारी वैल्यूज दे रखी है आपको, आप यहाँ पे पुट कर दीजिएगा। जो आप पुट करेंगे तो आपका आंसर जो है वो डी आ जाएगा। तो next one, Okay, in the next question, net impedance of an of series LCR circuit is, uh, at half power frequency. देखिए ये भी एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। हाफ पावर फ्रीक्वेंसी के हमने जब क्वालिटी फैक्टर पढ़ते थे रेजोनेंस में तो हमने डिस्कस किया था कि जहां पर पावर हाफ होती है वहां पर जो करंट होता है वो मैक्स करंट का रूट टू टाइम्स हो जाता है, राइट। तो मैं इसको V अपॉन Z लिख सकता हूं, यहां पर हो जाएगा V अपॉन C। मैक्स है तो फिर मेरा जो इंपिडेंस होगा वो मिन होना चाहिए, राइट, इंटू रूट टू। अगर मैं यहां से कंपेयर करूं तो Z इक्वल्स टू आ गया root two times Z min. Now minimum impedance क्या हो सकता है? रेजोनेंस कंडीशन में हमने निकाला है जो मिनिमम इंपिडेंस होता है वो R के बराबर होता है। क्यों? क्योंकि XL इक्वल्स टू XC कर देते हैं उस केस में। तो यहां पर हमारा जो Z है वो हो जाएगा रूट टू टाइम्स R। तो इसका जो आंसर है that will be D. Okay, so let's move on to the next one. Okay, for a given circuit power factor, I think ये क्वेश्चन अब मुझको नहीं बताना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी पावर फैक्टर के बहुत सारे क्वेश्चन हमने कर लिए। Cos phi equals to R upon Z, R आपको ऑलरेडी दे रखा है, अब आपको पूरी मेहनत Z के लिए करनी है। Z itself होता है under root R square plus XL का स्क्वायर। XL कैसे निकालेंगे? 2 पाई एफ इंटू एल। सारी वैल्यू आपको दे रखी है, फ्रीक्वेंसी दे रखा है, एल दे रखा है, सब कुछ दे रखा है, बस आपको छोटी छोटी कैलकुलेशन करनी है। जब आप ये सब कुछ कर लेंगे तब आप देखेंगे इसका जो आंसर है वो सी आ जाएगा। Okay, so the next one, if alternating current of RMS value A flows through a resistance, then the power loss in the resistance is. यहाँ पर सिर्फ रेजिस्टेंस है तो उस केस में जो पावर हो जाएगा that will be I square into R, सिर्फ रेजिस्टेंस है, कॉस फाई आने नहीं है यहाँ पर। हमारा जो पावर फैक्टर है वो तो जो हमारे दूसरे जो, अ, एलिमेंट्स हैं कैपेसिटेंस इंडक्टेंस वो आते हैं तब लगाते हैं। तो यहाँ पर तो प्योरली रेजिस्टिव सर्किट है तो P equals to I square R, और आपको बोल रखा है I जो है वो A के बराबर है, तो ये हो जाएगा A स्क्वायर इंटू R, मतलब कि इसका आंसर जो है वो B हो जाएगा। Then the next one, susceptibility of diamagnetic substance. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको क्लियरली समझाया था पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस टेम्परेचर पर डिपेंडेंट होते हैं, वो भी इनवर्सली, पर जो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस होता है वो इंडिपेंडेंट होता है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा C. Now in the next question आपको एक सर्किट दे रखा है और आपसे पूछा जा रहा है कि जब बैटरी को क्लोज किया जाता है टी इक्वल्स टू जीरो पर, तब बताइए कितना करंट फ्लो होगा। जब टी इक्वल टू जीरो पे आप फ्लो करेंगे तब उस समय ये जो है ये एज ओपन सर्किट बिहेव करेगा। इंडक्टेंस, इंडक्टेंस के अंदर एकदम से चेंज नहीं आता है, तो ये स्टार्टिंग में इसमें कोई करंट नहीं था, तो जैसे आप, अ, स्विच को क्लोज करेंगे उसके अंदर कोई करंट नहीं होगा। तो बेसिकली जो करंट है वो इस तरीके से फ्लो कर रहा होगा, राइट। तो अब ये दोनों सीरीज में है, सीरीज में एड अप हो जाएंगे, तो जो करंट होगा that will be two over thirty, मतलब कि वन ओवर फिफ्टीन। इसका आंसर हो जाएगा C. So the next one, ओके, ये आपको जब हिस्टेरिसिस कर्व पढ़ाया गया था तब भी समझाया गया था। आपसे बोला गया है कि रिटेंटिविटी इस ग्राफ के अंदर कहाँ आएगी, कोर्सिविटी कहाँ आएगी और सेचुरेशन करंट कहाँ आएगा। देखिए इस डायग्राम को देख के आप इजीली बता सकते हैं कि जो सेचुरेशन करंट है वो तो ये रहा, ठीक है, मतलब कि ये जो वैल्यू है ये वाली वैल्यू यहाँ पे, ये जो वैल्यू है ये सेचुरेशन करंट हो गया। अब आपको जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है कि ये जो एक्स एक्सिस पे होता है ये कोर्सिविटी होती है और ये वाई एक्सिस पे जो इंटरसेप्ट कट रहा होता है दैट इज रिटेंटिविटी। ओके, तो आप अगर इन वैल्यूज को देखेंगे तो इसका जो आंसर है वो सी हो जाएगा, मतलब रिटेंटिविटी ये रही, कोर्सिविटी ये रही और सेचुरेशन करंट जो है वो ये रहा। नेक्स्ट वन, अब ये जो क्वेश्चन है ये एक अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए, काफी आ, मतलब कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, काफी आपको इससे सीखने को मिलेगा। देखिए हम लोग एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन करते हैं जहां पे एक रॉड होती है, ओके, एल लेंथ की एक रॉड होती है और वो किसी मैग्नेटिक फील्ड में अगर आप उसको घुमा रहे होते हैं इस तरीके से, तो इस केस में जो इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला निकल के आता था वो आता था half B omega L square. Okay, और यहां पर उसका अगर आप इक्विवेलेंट बैटरी बनाते हैं तो वो कुछ इस तरीके से आती थी, मतलब कि ये जो सेंटर वाला पॉइंट होता था ये हाई पोटेंशियल पे होता था और सर्कमफेरेंस वाला जो पॉइंट होता था वो लोअर पोटेंशियल पे होता था। नाउ यहाँ पर भी आपको समझने वाली बात यह है कि आप इसके अबाउट घुमा रहे हैं, ठीक है ना, ये आपका सेंटर है बेसिकली ये, और ये पूरा सिस्टम जो है वो इसके अबाउट घूम रहा है। तो अगर मैं इसका एक बैटरी इक्विवेलेंट बनाऊं तो मैं कुछ ऐसा बना सकता हूं, ये पॉइंट ए हो गया, ये पॉइंट ओ हो गया और ये पॉइंट बी हो गया मेरे लिए, राइट। अब इन दोनों के लिए आप अलग से निकाल लेंगे पोटेंशियल, कैसे निकालेंगे, इस वाले फॉर्मूले से। जैसे मैं इस वाले पार्ट के लिए निकालूं, ए ओ वाले पार्ट के लिए अगर मैं निकालूं तो मेरा फॉर्मूला हो जाएगा हाफ बी ओमेगा और यहाँ पे एल जो है वो टू एल है, राइट, तो ये हो जाएगा four times half B omega L square, ठीक है। अब अगर मैं इस पॉइंट का पोटेंशियल जीरो मान लूं तो ये पॉइंट जो है, ये पॉइंट हो जाएगा नेगेटिव पार्ट पे, मतलब ये हो जाएगा माइनस का four times half B omega L square. ऐसे इधर वाले के लिए निकाल लेते हैं, इस वाले के लिए सिंपल यही फॉर्मूला बन जाएगा half B omega L square, तो इसका हो जाएगा माइनस का half B omega L square. आपको V A minus V B करना है, वैल्यूज आपके सामने है, वी ए बी की वी ए की वैल्यू है, वी बी की वैल्यू है, दोनों वैल्यूज आप पुट कर दीजिएगा। जब आप पुट कर देंगे तो आप देखेंगे जो इसका आंसर है वो डी आएगा। Okay, so next one, now the next one I should not be telling you, क्योंकि ये सीधे सीधे फॉर्मूले हैं, ये थ्योरी क्वेश्चन है, जस्ट टू चेक कि आपको फॉर्मूले याद भी हैं कि नहीं है। ओके, तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, अगर आपको फॉर्मूले नहीं पता है तो सबसे पहले आप फॉर्मूले याद करिए, क्योंकि बिना उसके कुछ भी नहीं होने वाला है। तो इसका जो आंसर है वो ए रहेगा, आप करिएगा अपने लेवल पे। नेक्स्ट वन, असर्शन है the quantity L by R possess dimension of time, बिल्कुल इसको टाइम कांस्टेंट कहते हैं। Okay, the to reduce the rate of increase of current कहाँ लिखा है? To rate, uh, to reduce the rate of increase of current through a solenoid. Okay, uh, we should increase the time constant. बिल्कुल सही बात है। अगर आपको इसकी रेट ऑफ इंक्रीज करंट की कम करना है तो फिर आपको इसका जो टाइम कांस्टेंट है वो कम करना पड़ेगा, या अगर उल्टे शब्दों में बोले अगर आपको इसको बढ़ाना है तो फिर आपको इसको टाइम कांस्टेंट की जो वैल्यू है वो भी बढ़ानी पड़ेगी। पर ये इसको कहीं से डिफाइन नहीं कर रहा, ये तो क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो असर्शन और रीजन सही तो है, पर रीजन इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है कि इसकी डायमेंशन की जो क्वांटिटी है, जो टाइम कांस्टेंट की क्वांटिटी है वो टाइम की है, पर क्यों है ये इसने एक्सप्लेन नहीं करा। तो जिसका आंसर है वो बी हो जाएगा। Next one, again assertion reason, when two coils are wound on each other the mutual inductance between the coil is maximum. बिल्कुल सही बात है। हम लोग ये ट्रांसफार्मर वाले केस में भी करते हैं, जब हमको एनर्जी लॉसेस कम करने होते हैं तो हम एक के ऊपर एक कॉइल को वाउंड कर देते हैं, तो बिल्कुल सही बोला है। दूसरा, mutual inductance does not depend upon orientation of the coil, गलत बोल दिया। आपको पता है कि अगर दो कॉइल्स, सी अगर एक कॉइल इस तरीके से रखी हुई है और दूसरी कॉइल अगर इस तरीके से रखी हुई है, तो फिर इस केस में इनके बीच में कोई भी म्यूचुअल इंडक्टेंस आप नहीं देख पाएंगे। तो डेफिनेट सी बात है कि जो ओरिएंटेशन है वो मैटर करता है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा assertion is true but reason is false, मतलब कि C. Okay, again assertion reason. Okay, it says acceleration of magnet falling through a solenoid decreases. बिल्कुल सही है, सोलेनॉइड के अंदर अगर आप एक मैग्नेट को फ्री फॉल करते हैं तो उसका जो एक्सेलरेशन है वो धीरे धीरे करके डिक्रीज करने लगता है। क्यों? लेंज लॉ। लेंज लॉ कहती है कि वो जो है उसको अपोज करेगा, और एक्चुअली रीजन में उन्होंने यही बोला है the induced current produced in a circuit always flow in such direction that it opposes the change. बिल्कुल सही बात है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा A, both assertion and reason are true and reason is correct explanation of assertion. Okay, the magnetic flux linked with coil and turns held. Okay, वो ये कह रहे हैं कि इसका जो क्रॉस सेक्शन है, the area of cross section is parallel. देखिए आप इसको ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से आपने एक कॉइल रख रखी है। अब बताइए ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये है, इसमें से कोई मैग्नेटिक फ्लक्स पास होगा? नहीं होगा। तो इस केस में जो आंसर हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। ओ सॉरी, मैं इस क्वेश्चन की बात कर रहा था। इस केस में जो आंसर है वो जीरो हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? मैंने अभी बनाया भी था डायग्राम। ये मैग्नेटिक फील्ड है और अगर आप कॉइल को ऐसे रख देंगे, जो कि बोला है उन्होंने कि is held parallel to the magnetic field, उसका जो प्लेन है वो मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, तो फिर एरिया वेक्टर जो है वो 90 डिग्री हो गया इनके बीच में, तो एंगल जो हमारा 90 आ गया, तो जो फ्लक्स है वो जीरो हो जाएगा। Okay, next, इसमें मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है आपको तीनों डायरेक्शन में और बोल रहे हैं एक स्क्वायर है जो एक्स वाई प्लेन में पड़ा हुआ है। अगर स्क्वायर एक्स वाई प्लेन में है तो उसका एरिया वेक्टर क्या होगा? जेड प्लेन में होगा। स्क्वायर है तो इसका जो एरिया वेक्टर है वो आप लिख सकते हैं x square into k cap. Flux निकालना है, बी डॉट ए कर दीजिएगा। जब आप ये करेंगे, डॉट प्रोडक्ट मैं नहीं बता रहा हूं, तो इसका आंसर ए आ जाएगा, ठीक है ना। ए मैंने बता दिया है, बी आपको दे रखा है, सॉल्व कीजिएगा, आंसर ए आ जाएगा। Next one, okay, next is saying, uh, force, we need to find force. Force का फॉर्मूला होता है I L B sine theta. यहाँ पे साइन 90 डिग्री है क्योंकि आप देख रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है, तो ये हो गया साइन 90 डिग्री। अब एल आपको दे रखा है, ओके, <clears throat> लेंथ आपको दे रखी है ना, और बी, बी भी दे रखा है, मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू दे रखी है। अब पूरा खेल है कि आई कैसे निकलेगा। तो आई निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हमको ई निकालना पड़ेगा। ई होता है बी एल वी, वैल्यू सारी आपको दे रखी है, ये वैल्यूज आप पुट कर दीजिएगा। और फिर आई क्या होगा, ई अपॉन आर, रेजिस्टेंस भी दे रखा है, राइट। जब आप ये वैल्यू पुट कर देंगे तो ये जो भी आंसर आएगा वो आप यहाँ पे फिल कीजिएगा। एल बी सब कुछ दे रखा है। When you solve all these things तो इसका आंसर जो है वो ए आ जाएगा। Okay, the next question is the magnetic flux through a coil perpendicular to the plane and directed this. तो आपको पता है ईएमएफ जो है वो होता है d phi by D T. आपको इसको डिफरेंशिएट करना है और फिर टी को 4 सेकंड डाल देना है। इसका आंसर जो है वो आ जाएगा C, right. So let's do the next one. इसको अगर आप ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को, ये आपको क्लास में भी सिखाया गया है कि जब तक वायर सेम चल रहा है तब तक सारे पॉइंट्स सेम पोटेंशियल पे है। तो ये भी ए है, ये भी ए है और ये बी है, तो फिर ये भी बी है। तो देखिए ये ए बी के बीच कनेक्ट, ये बी के बीच कनेक्ट, ये भी ए बी के बीच कनेक्ट, ओके, सारे ये भी ए बी के बीच में कनेक्टेड है, चारों के चारों ए बी के बीच में पैरेलली कनेक्ट हैं। तो इसका जो आंसर है वो आ जाएगा 1 henry. Okay, so let's move on to the next question then. Okay, next question says the equivalent inductance of two inductors is two point five, uh, 2.4 when connected in parallel. Parallel और सीरीज का पहले ही देख चुके हैं हम, 1 upon L equals to 1 upon L1 plus 1 upon L2, कुछ वैसे ही है। फिर सीरीज के लिए हम जानते हैं L1 plus L2, value put कीजिएगा। अब इसको वापस सॉल्व करने का कोई मतलब नहीं है, ऐसा क्वेश्चन एक बार अभी पहले आया था, हमने इसको थॉरली सॉल्व किया था, आप देख सकते हैं। तो इसका आंसर जो है वो बी हो जाएगा। Then the next one, In the given circuit voltage across the inductor will be, आपको इसके वोल्ट, इंडक्टर के अक्रॉस वोल्टेज निकालना है। देखिए आपको टोटल वोल्टेज यहाँ पे दे रखा है, राइट, ये आपको दे रखा है वोल्टेज, तो आप कैसे निकालेंगे, 100 इक्वल्स टू हो जाएगा voltage across resistor plus voltage across inductor का स्क्वायर। सॉल्व कीजिएगा, आपको जो आंसर है वो सी आ जाएगा। नेक्स्ट वन, आपको ना कैपेसिटिव, अ, रिएक्टेंस निकालना है। ओके, अब आप कैपेसिटिव अगर रिएक्टेंस निकालना चाहते हैं तो हम जानते हैं VC इक्वल्स टू होगा I into XC, राइट। अब I कैसे निकालेंगे, पावर हमको दे रखी है, राइट। तो अगर हम पावर का फॉर्मूला लगाए तो हम लिख सकते हैं I equals to P upon V। Power की वैल्यू दे रखी है, वोल्टेज की वैल्यू दे रखी है, यहां से करंट आ गया। अब VC कैसे निकालेंगे, V इक्वल्स टू होता है अंडर रूट वी आर का स्क्वायर प्लस VC का स्क्वायर। वैल्यूज पुट कीजिएगा, V की वैल्यू दे रखी है, VR की वैल्यू दे रखी है, VC निकालना है, राइट। तो आप जब VC निकाल लेंगे, आप इस जगह रखेंगे, I आपने निकाल दिया है, तो यहां से आपका XC जो है वो आ जाएगा और इसका आंसर जो होगा वो D हो जाएगा। Okay, so let's move on to the next question. Now कह रहे हैं कि in the given circuit V1 and V2 are 300. See V1 and V2 दोनों के दोनों 300 है, हम जानते हैं ये दोनों एक दूसरे को माइनस करते हैं, तो बेसिकली एक तरह से ये प्योरली रेजिस्टिव सर्किट हो गया। तो ये जो पोटेंशियल है ये पूरा पूरा इसको मिल रहा होगा, <coughs> तो इसका जो है वो पोटेंशियल, अ, जो है वो 220 वोल्ट हो जाएगा जो रीडिंग होगी। और इसके बाद में आपको करंट अगर निकालना है तो करंट हो जाएगा 220 अपॉन, अ, रेजिस्टेंस की वैल्यू है 100, तो ये हो जाएगा 2.2, मतलब कि इसका आंसर जो है वो बी हो जाएगा। ठीक है, किस तरीके से आपको बना के दिया था क्वेश्चन जो आप, अ, उसको इजीली फिगर आउट कर पाए कि ये दोनों माइनस हो जाएंगे, तो फिर सिंपल सिंपल हमारा ये प्योरली रेजिस्टिव सर्किट बन जाएगा। So the next one, the last one, okay, in LCR, in an LC circuit the capacitor has maximum, uh, value. Okay, तो इस केस में जब आपको इसको मैक्स करना है तो बेसिकली हम क्या करने वाले हैं, जो V अक्रॉस L होगा उसको मैक्स इक्वल टू हो जाएगा V अक्रॉस C मैक्स। ठीक है, एनर्जी कंजर्वेशन से हमने इन दोनों को मैक्स कर दिया। अब इसके बाद में V की वैल्यू होती है L D I by D T, और V इसको हम लिख सकते हैं Q naught by C, because Q equals to C V, right. तो आप जब इसको, अ, इक्वेट करेंगे तो आप देखेंगे कि इसका जो आंसर है that is Q naught by L C. यहां पर आपको दिख ही रहा है, क्या बोला उन्होंने, D I by D T की वैल्यू निकालना है, ये रहा D I by D T, आप इसको नीचे ले जाइए तो Q naught by L C आ जाएगा इसका answer, that is A. So this is it. I just hope कि आपका अच्छा गया होगा, बहुत कम आपने एरर्स किए होंगे Physics सेक्शन में। इस बार बहुत सारे क्वेश्चन आपकी नॉलेज चेकिंग के लिए डाले गए थे कि आपको फॉर्मूले याद हैं, जो बेसिक थ्योरी पढ़ाई गई है वो आपको याद है कि नहीं है। So wishing you all the best for your upcoming test.